इंसान उड़ सकता है को सोच सकता है इंसान उड़ सकता है आपको पता है राइट्स ब्रदर जिन्होंने 1901 में प्लाइट्स के लिए कोशिश की 1910 तक उन्होंने इजात कि और परहल एक प्लेन एक फ्लाइट जो है दुनिया में नजर आई कि वह उड़ रहा है राइट्स ब् यह नहने कोशिश चे कि हां इन्सान उड़ सकता है और हम थापित करेंगें इन्सान उड़ सकता है वो आजीज नहीं थे हैं, जिसमानी अज़स था, आजीज़ी थी उन्हें अजीज़ी से मुराद, ठकेवे नहीं थे किसी चीज़ को नहीं करने से वैसे लाह के तालों से आजीजी इनके सारी अच्छा हमाला है दीन के सामने लेकिन यहां यह जो आजीजी थी इनकी यह दुन्या में आजीज नहीं थी इनकी सोच बिल्कुल आजाद थी और यह कुछ करना चाहते थे अगर इनसानी सहूलत के लिए और हजार साल पहले अब बास इबन फिर्णास नाम के शब दुद्रे जिन्होंने खुर्तवा के अंदर यह कोशिशे की एक मिनार तामीर किया गया था जहां से उन्होंने सोचा कि इनसान उड़ सकता है जिसके लिए कोशिश की और पहला उड़ने वाला जहास तो नहीं कहेंगे लेकिन पहला वह एक्सपेरिवेंट जिससे इनसान उड़ता है वो बनाया जिसको ग्लाइडर कहते है आपने देखा हूंगा बहुत सा लोग भू सकता है और से उड़ सकता नहीं है उपर से नीचे आना भी उड़ाना है उनकी तो सोच यह थी कि नीचे से उपर कैसे जाने है उपर से नीचे आना भी उड़ना है लेकिन उनकी सोच जिससे आगे थी नहीं नीचे से उपर कैसा इंसान उड़ने कैसा परिंदे उड़ते हैं वो सोंच रखते थे और वाखे में हजार साल पहले सोंच रखी उन्होंने प्लेइन तो इजाद हुआ 20 सदी के बतुबा में बिल्कुल लेकिन इनकी सोंच हजार साल पहले, 11 सदी में सोंच रहे इंसान उड़ सकता है और वो आजिज में थे सोंच उनका दीन उनकी रहनुमाई कर रहा था ठीक, उनके नभी ने उनकी रहनुमाई की थी उनको आज़ाद खैल खुली सूंच दुनिया के अंदर रखकर गए थी दीन के अंदर और दीन के पावन थे तो याद रखियो